तुलसी के पास दिया जलाने से दूर होती है, बुरी शक्तियां, मिलते हैं कई लाब जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, हर हर महादेव, ओम नमह शिवाए दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आपको तुलसी से संबंधित एक ऐसी information मिलने वाली है, जिससे आप अपने घर को खुशहाल और सम्रिध साली बना सकते हो तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, हिंदू धर्म में तुलसी के पोधे को बहुत पवित्र माना जाता है, तुलसी का पौधा लगभग हर घर में होता है, घर में तुलसी का पोधा लगाने से हमेशा बरकत होती है, विशनु भगवान को तुलसी बेहत प्रिय है, तुलसी के पास दिया जलाने से बुरी शक्तियां दूर होती हैं। शाम के समय नियमित रूप से तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए। इस दीपक में थोड़ी सी हल्दी डालना एक अचूक उपाय है। माना जाता है कि इस उपाय से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। शास्त्रों में आठे के दीपक को बेहत शुभ और पवित्र माना गया है। तुलसी के पास आठे का दीपक जलाने से मा लक्ष्मी के साथ मा अन्नपूर्णा का भी आशीरवाद मिलता है। अगले दिन इस दीपक को गाय को खिला दे। इस उपाय से शुभ फल मिलते हैं और गौ माता का भी आशीरवाद मिलता है। तुलसी पर घी का दीपक जलाने से पहले उसमें थोड़ा सा अक्षट डाले और इसके बाद दिया जलाए। इस उपाय से दरिद्रता दूर भागती है और मा लक्षमी का आगमन होता है। नियमित रूप से तुलसी को जल देने और इसके पास दिया जलाने से जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा मिलता है। इसके प्रभाव से घर से नकारात्मक उर्जा बाहर जाती है और घर में सकारात्मक उर्जा आती है। तुलसी के पास दिया जलाने से घर में चल रहे ग्रह कलेश खत्म होते हैं और घर में सुख, शान्ती और खुशहाली आती है। रविवार के दिन तुलसी के पास दीपक नहीं जलाना चाहिए तो दोस्तों यह थी आज की जानकारी जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगरे वीडियो में एक नई जानकारी के साथ धन्यवाद आपका दिन शुब हो